अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से, जिसका नाम ही रहमतों और बरकतों वाला है। आज हम आपके लिए singhare ki ghugni लेके आए हैं। singhare ki ghugni आज हम बनाएंगे। बहुत ही आसान तरीके से झटपट से बनकर तैयार होती है। आजकल मौसम इसका बहुत ज़्यादा आया हुआ है और बहुत नरम नरम से मिल रहे हैं, तो बनाना तो बनता है। आइए देख लेते हैं इसको हमने कैसे बनाया है। काफ़ी नरम वाले ताज़े से फ्रेश फ्रेश से हमने सिंघाड़े ले लिए हैं। एक किलो सिंघाड़े हम लिए हैं। इसको छीलेंगे हम। देखिए अभी काफ़ी नरम सिंघाड़े हैं तो बहुत ही आसानी के साथ चाकू की मदद से हम इसे छील सकते हैं। जब थोड़ा सख्त हो जाता है इसके ऊपर का छिलका तो फिर वो इतनी आसानी से नहीं छिलता है। अभी काफ़ी नरम है तो देखिए थोड़ा सा हमने चाकू से कट किया और हाथ से इस तरीके से छीलेंगे तो फटाफट से हम छील सकते हैं। इस तरीके से भी आप छील सकते हैं और आप चाहें तो बीच से कट लगा के छील दें। देखिए इस तरीके से ऊपर उसके एक मोटी सी लेयर होती है, उसको भी हम निकाल देंगे। देखिए इस तरीके से बीच से भी कट करके हम फटाफट से छील सकते हैं। इस तरीके से आपका हाफ हाफ हो जाएगा। ghugni बनाने के लिए इस तरीके से भी आप छील सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं होगी। तो देखिए इस तरीके से हमने करके पूरा तैयार कर लिया है। और यहाँ पे हमने लिया है आधा चम्मच ज़ीरा, साबुत ज़ीरे का हमने इस्तेमाल किया है। और यहाँ पे हमने एक चौथाई चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिया है। और यहाँ पे देखिए हमने नमक लिया है, ज़रूरत के हिसाब से नमक हमने लेना है। और यहाँ पे हमने थोड़ा सा चाट मसाले का इस्तेमाल किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुकर को हमने गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था। इसमें हम डालेंगे देसी घी। ये ghugni देसी घी ही में ज़्यादा अच्छी लगती है। अगर आप लोग देसी घी घी खाना पसंद नहीं करते हैं तो फिर आप अपनी पसंद का कोई भी आयल डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने तीन चम्मच छोटे चम्मच से देसी घी का डाला है और इसमें हम ज़ीरे को डाल देंगे क्रेकल होने के लिए। खुशबू भी आने लगी है, क्रेकल भी हो गया है। तो अपने सिंघाड़े को हम इसमें ऐड कर देते हैं। हमने फुल singhada लिया है, हमने हाफ नहीं कट किया है। अगर आपको इस तरीके से पसंद नहीं हो तो आप बीच से हाफ कट कर लें। इसमें हमने नमक डाल दिया है। नमक डाल के हम इसे मिक्स करेंगे और थोड़ी सी हल्दी हम यहाँ पे डाल रहे हैं, ये भी ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें। अगर आपको कलर पसंद ना हो हल्दी का तो फिर आप ना डालें। देखिए हमने इसको डाल के अच्छे से मिक्स किया है। एक से दो मिनट तक हमने इसको अच्छे से भून लिया है। इसका पानी जो निकला था वो खुश्क हो गया है, तो हम थोड़ा सा पानी डाल रहे हैं। बहुत ज़रा सा पानी डालिएगा क्योंकि अभी singhada काफ़ी पानी छोड़ेगा, पानी का ही फल है तो इसके अंदर से काफ़ी पानी निकलेगा। सात मिनट तक हमने इसको सीटी लगा के पका लिया है। इसके पकने का पूरा टाइम हमारा सात मिनट का है। सात मिनट हो चुका है। तो आइए सीटी को रिमूव कर देते हैं। इसको हम छोड़ेंगे नहीं, इसमें हमने सीटी को निकाल दिया है। सीटी को निकाल के हम देखेंगे, देखिए काफ़ी पानी सिंघाड़े ने छोड़ दिया है। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स करेंगे। माशाल्लाह से काफ़ी अच्छे से हमारा singhada गल चुका है जितना हमको चाहिए था।
जितना चाहिए था उतना गल चुका है। पानी सूखने तक जो कसर रहेगी बाकी वो भी पूरी हो जाएगी। तो यहाँ पे हम आँच को थोड़ा तेज़ ही करके पानी को सुखा लेंगे और यहाँ पे आके जब तैयार हो गया है तो हमने काली मिर्च का पाउडर अब ऐड किया है ताकि हमारी काली मिर्च की खुशबू बरकरार रहे। और यहाँ पे हमने थोड़ा सा चाट मसाले का पाउडर भी आधा चम्मच लगभग हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है। और पानी को हम इसी के साथ खुश्क कर लेंगे। पानी खुश्क करने का टाइम हमारा एक ही मिनट लगा था। एक से डेढ़ मिनट में हमारा पानी खुश्क हो गया है। तो फिर अब इसको हम थोड़े से सब्ज़ धनिया से गार्निश करेंगे। ये भी ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी हो तो गार्निश करें, आपकी मर्ज़ी ना हो, आपको पसंद ना हो धनिया तो स्किप भी कर सकते हैं। देखिए थोड़ा सा खूबसूरती बढ़ गई है धनिया डालने से। तो आइए सर्व करके देख लेते हैं कैसे फटाफट से मिनटों में बनके तैयार हुई है हमारी singhare ki ghugni. मौसम है तो इसको बनाना तो बनता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें अपने अपनों के साथ। और इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो Easy Recipe By Shabina को सब्सक्राइब करके अपना प्यार देना हरगिज़ ना भूलें। आपने कर दिया, आपका बेहद शुक्रिया। साथ में लगा हुआ बेल का आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आप लोगों के रिज़्क में उम्र में बरकत अता फरमाए, आपस में मोहब्बत और घरों में सुकून अता फरमाए। शबीना को भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ऐसी ही किसी मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।